हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Nirman IAS YouTube channel पर। मेरा नाम है ऋतु शर्मा और आज हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो कि है आपकी high altitude pseudo satellite. So इस स्यूडो सैटेलाइट की अभी टेस्टिंग करी है, टेस्टिंग हुई है बेंगलुरु में। बेंगलुरु बेस्ड आपकी एक लेबोरेटरी है एन ए एल, और उसने यहाँ पे इसकी टेस्टिंग करी है। ये आपकी जो सैटेलाइट है वो आपकी अनमैंड एरियल व्हीकल रहेगी, यू ए वी। और यहाँ पे अभी जो टेस्टिंग की गई है ये आपकी 20 किलोमीटर हाइट से, राइट, ये आपकी सैटेलाइट रहेगी और ये पूरी तरह से आपकी एंटायरली किस पे डिपेंड करती है, सोलर पावर पे। सो, अभी ये एन ए एल कोशिश कर रहा है कि राइट now इसकी जो फ्लाइट टाइम है वो 8 आवर्स तक रही है करीब करीब। अब ये चाहते हैं कि कम से कम 24 आवर्स पे लेके जाएं, फिर हम 90 डेज़ पे लेके जाएं। तो अब हमें यहाँ पे ये देखना है कि आखिर क्या क्या लिमिटेशंस जो है ये फेस कर रहे हैं एन ए एल। आगे बढ़ते हैं, ये जो सैटेलाइट है वो है आपकी हाई ऑल्टीट्यूड स्यूडो सैटेलाइट। इसे आपका हाई ऑल्टीट्यूड के साथ साथ आप देखेंगे यहाँ पे हाई ऑल्टीट्यूड आगे बढ़ते हैं, आप देखेंगे इसे हाई ऑल्टीट्यूड स्यूडो सैटेलाइट के साथ साथ इसे high altitude long endurance vehicles भी जो है कहा जाता है। अब बात आती है इनका क्या महत्व है, इनका सिग्निफिकेंस क्या है। कोई भी एक क्षेत्र को सर्वे करने के लिए, मॉनिटर करने के लिए इनका बहुत ज़्यादा जो है उपयोग रहेगा। अब आगे बढ़ते हैं, इस टेक्नोलॉजी की अगर हम बात करें, राइट, ऑलरेडी बहुत सारे देश जो हैं इस टेक्नोलॉजी को यूज़ करने में आपका काम कर रहे हैं। और हाल ही में आपके जो एयरबस है उसने एक जाइफर करके इसी HAPS की टेक्नोलॉजी और सैटेलाइट का जो है यहाँ पे निर्माण किया था और 64 डेज तक जो है कॉन्टिन्यूसली ये आपका एयर में रही थी। तो इंडिया भी कोशिश कर रहा है कि इस टाइमिंग को जो है वो इंक्रीज कर सके। अब बात आती है जो हमने प्रोटोटाइप का इस्तेमाल किया वो आपका एट एंड हाफ आवर्स तक अभी हम अचीव कर पाए हैं। और यहाँ पे हमारा गोल क्या है, गोल है कि बाय 2027 हम एक पूरी तरह से फुल स्केल मशीन ला सकें जिसका ड्यूरेशन ऑफ टाइम रहे एयर में 90 डेज का ड्यूरेशन ऑफ टाइम रहे। अब इसमें अगर आगे बढ़े कि आखिर हमें इसकी ज़रूरत क्या है, हमें क्यों ज़रूरत है इस HAPS UAV vehicle की, तो बात करें यहाँ पे गाइस, ये आपका पूरी तरह से अब आप देखेंगे कन्वेंशनली, राइट, जो नॉर्मल अनमैंड एरियल व्हीकल्स होते हैं, जो ड्रोन्स हम इस्तेमाल करते हैं वो बैटरी के द्वारा जो है पावर्ड रहते हैं, राइट, और उसके साथ साथ आपका बहुत ही कुछ समय के लिए, राइट, उपयोग में आते हैं। अब बात करें यहाँ पे continuous monitoring is not something these can do very efficiently, और इसी के साथ साथ ये कॉन्टिन्यूस क्या है, किसी भी स्थान को मॉनिटर करने के लिए सक्षम नहीं है। ऐसे ही आगे बढ़ते हैं, हमारी कुछ सैटेलाइट्स हैं, वो काफ़ी बड़े एरिया को मॉनिटर करने के लिए होती हैं। ऐसे ही जो लो अर्थ एलईओ सैटेलाइट्स हैं वो आपकी पृथ्वी के साथ घूमती रहती हैं, तो वो स्टेशनरी नहीं है। ऐसे ही अगर बात करें जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स की, आप जानते हैं कि वो 36,000 राइट अबव आपका जो है लैंड में आपका रहती है, राइट। सो ये भी काफ़ी जो है हाइट पे आपका रहती है और एक कॉन्स्टेंटली एक ही इलाके को जो है ये मॉनिटर कर सकती हैं। तो हर एक सैटेलाइट की अपनी कुछ ना कुछ क्या है, लिमिटेशंस है, और इन्हीं लिमिटेशंस को काउंटर करने के लिए आपका HAPS के लिए इंडिया काम कर रहा है। अब इसी में आगे देखेंगे, ये आप HAPS satellite है, इसका काफ़ी सिंपल सा जो है मॉडल रहता है और ये पूरी तरह से आपका बैटरी ऑपरेटेड सोलर पावर पे आपका ये काम करेगी। अब बात आगे आती है, ये आपका काफ़ी जो है पावर, पावरफुल सोल्यूशन हमारे लिए रहेगा, राइट। जहाँ पे जो लिमिटेशन फेस कर रही हैं हमारी कन्वेंशनल सैटेलाइट्स, वो सभी लिमिटेशंस को ये आपका पूरा करने में मदद कर सकता है। अब बात करते हैं कि चैलेंजेस आखिर क्या आ रहे हैं, क्यों हम ये टारगेट जो है, राइट, ये जो ड्यूरेशन फ्लाइट का है वो क्यों हम इंक्रीज नहीं कर पा रहे हैं। पहला देखो यहाँ पे आता है बहुत सारे टेक्नोलॉजिकल हर्डल्स हैं, उसमें सबसे ऊपर आता है कि अभी हम सोलर पावर जो है इनफ नहीं जनरेट कर पा रहे हैं, हमारे पास अभी बैटरीज जो है वो हाई एफिशिएंसीज की नहीं है, ये सबसे बड़ी जो है लिमिटेशन हम फेस कर रहे हैं। सो इसी के साथ आप देखेंगे कुछ डिज़ाइन रिलेटेड चैलेंजेस भी हम फेस कर रहे हैं। अब क्योंकि डिज़ाइन जो होना चाहिए काफ़ी लाइट वेट होना चाहिए, राइट, ताकि जो पावर की यूसेज है वो भी क्या हो सके, कम हो सके और बैटरीज पे बर्डन आपका कम पड़े। इसी में आगे देखते हैं चैलेंजेस में आता है ये जो आपकी HAPS satellite रहेंगी, गाइस ध्यान रखना ये आपकी समताप मंडल स्ट्रेटोस्फेयर में रहेगी, राइट, कम से कम 7 टू 23 किलोमीटर में। आप सभी जानते हैं स्ट्रेटोस्फीयर में आपके क्या है, सभी फ्लाइट्स उड़ती हैं, क्योंकि वहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो क्या है, काफ़ी स्टेबल रहता है और यहीं पे आपकी जो है ये सैटेलाइट्स होंगी और the wind speed is very low and idle यहाँ पे रहती है HAPS satellites के लिए। इसी में अगर हम आगे देखें चैलेंजेस में बात करें कि स्ट्रेटोस्फीयर में जैसे ही हम आगे एटमॉस्फेयर में जितना ऊपर हम लेयर्स में जाएंगे टेम्परेचर कैसा है, टेम्परेचर आपका उतना ही लो होता जाएगा। अब जब टेम्परेचर वहाँ पे लो होगा, है ना, तो वो आपकी सैटेलाइट जो है वो भी आपकी क्या है, राइट, टेम्परेचर उसमें भी लो होने लगेगा, अगेन बैटरी पे बर्डन क्या है और बढ़ेगा। सो यहाँ पे and that is an additional burden on power resources because of the limitation of space and आपका weight solar cells, batteries need to be very high efficiencies. तो अभी जैसे ही हम इस हर्डल को पूरा कर लेंगे, अपनी बैटरी जो है हाई एफिशिएंसी आपकी हो जाएंगी, तो हम भी अपना जो है HAPS का टाइम ड्यूरेशन जो है इन द एयर इंक्रीज कर सकते हैं। सो, बात आती है अगर हम कंक्लूजन देखें, सो इंडिया के लिए ये HAPS जो है एज अ टेक्नोलॉजी वाइज काफ़ी ज़्यादा उपयोगी रहेगा। ये एक ऐसी सैटेलाइट रहेगी जो बहुत ही कम डिस्टेंस से, राइट, आपका किसी भी जगह को मॉनिटर कर सकती है। और जैसे कि आपकी जो कन्वेंशनल सैटेलाइट्स हैं, एक बार अगर उन्हें आपने लगा दिया, जैसे कि जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, उन्हें आप चेंज नहीं कर सकते, जबकि ये क्या है, मोबाइल रहेंगी, काफ़ी इनका लाइट वेट रहेगा, तो वन प्लेस से अनदर प्लेस पे आप इन्हें क्या है, राइट, आप इनका उपयोग कर सकते हैं हर एक जगह पे। सो ये सारे इसके एडवांटेजेस हैं और इसीलिए ये भारत के लिए बहुत ही उपयोगी साबित रहेगा। आइए देखते हैं मेंस में कैसा सवाल इस पे बन सकता है। सो आपसे पूछा जा सकता है कि आप बताइए इसका सिग्निफिकेंस और इसकी क्या-क्या एप्लीकेशन हो सकती है HAPS सैटेलाइट की। उसी में ही बात करेंगे examine the advantages over traditional satellites. तो अभी हमने देखा कि क्या-क्या इसके एडवांटेजेस हैं जो हमारी कन्वेंशनल ट्रेडिशनल सैटेलाइट्स हैं। तो इसी तरह से आप ये सवाल जो है प्रैक्टिस कीजिएगा। आई होप आपको जो है ये टॉपिक पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और हम मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट टॉपिक में। Bye bye.